हेलो नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 12th History के most important short question answer बताने वाले हैं। इसी वजह से आप लोग इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखेंगे। तो इसका प्रथम क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन स्तंभों पर एक लघु लेख लिखिए। यानी कि मौर्यकालीन के विषय में आपने जितने भी जानते हैं, मौर्यकालीन स्तंभ के विषय में आप जितना कुछ जानते हैं आप उसको लिखें, उसका आंसर आप दें। इसका उत्तर लिखेंगे कि मौर्य काल की सर्वश्रेष्ठ कलाकृति स्तंभों तथा उनके शीर्ष पर पशु आकृतियों का निर्माण है। इन स्तंभों का निर्माण अशोक द्वारा कराया गया था। इन पर उसकी धम्म लिपि अंकित है। इस पर इसका क्या है, धम्म लिपि अंकित है। इन्हें साम्राज्य के विभिन्न भागों में मुख्य मार्गों पर अवस्थित किया गया था। इसे जो है ना मुख्य मार्गों पर अवस्थित कर दिया गया था। इसमें से जो स्तंभ आज दिल्ली, प्रयाग, लोरिया, अरेराज, लोरियानंदगढ़ तथा रामपुरवा में है, उन पर अशोक के प्रमुख लेख अंकित है। लुम्बिनी, सांची, सारनाथ, कौशाम्बी आदि स्थानों पर प्राप्त स्तंभों पर उसके लघु लेख प्राप्त होते हैं। फिर पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे कि स्तंभों का निर्माण उच्च कोटि के अभियांत्रिकी कला को प्रदर्शित करता है। पहाड़ों से विशाल खंड को काटा गया है और संपूर्ण सतह को अत्यंत बारीकी और परिशुद्धता के साथ तराशा गया है। एक पाषाण खंड से 40 फीट स्तंभ को शुद्धता के साथ तराशना निश्चित ही आश्चर्यजनक है और मौर्य कलाकार के अभियांत्रिकी ज्ञान की पूर्णता का सर्वोत्तम उदाहरण प्रतीत होता है। देखिए इतना सारा तो क्वेश्चन है इसमें, फिर आप इसको याद कैसे करेंगे? तो इसका कम से कम आपको क्वेश्चन को समझ करके 3 से 4 इसमें जो आपको, आ, मेन मेन पॉइंट आपको लगता है उसे आप याद करेंगे। बाद बाकी फिर अपने कॉपी पर इसे देख देख करके फिर लिखने का प्रयास करेंगे। उसके बाद फिर आप जो है ना अपने अनुभव से इसको लिखेंगे। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन इतिहास के 4 अभिलेखीय स्रोतों को लिखे। कहते हैं कि मौर्यकालीन इतिहास के 4 अभिलेखीय स्रोतों के नाम लिखे। तो इसका आंसर लिखेंगे कि मौर्यकालीन इतिहास के 4 अभिलेखीय स्रोत निम्नलिखित है। प्रथम पॉइंट लिखेंगे 14 बृहत शिलालेख जो कलसी, शाहबाजगढ़ी आदि से मिले हैं। दूसरा लिखेंगे मौस्की गुर्जरा से प्राप्त लघु शिलालेख है। और तीसरा लिखेंगे गिरनार से प्राप्त लघु शिलालेख। चौथा लिखेंगे कि लौरिया अरेराज से प्राप्त स्तंभ अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन कला एवं स्थापत्य का वर्णन करें। मौर्यकालीन कला यानी कि उस समय जो चित्रकला था उसका और स्थापत्य यानी कि जितने भी मंदिरों या जो भी बनाया गया था उसका वर्णन करने के लिए बोल रहा था। इसका आंसर लिखेंगे कि मौर्यकालीन कला एवं स्थापत्य का सर्वश्रेष्ठ नमूना इस समय के स्तंभ एवं दक्षिणी या यक्षिणी की मूर्ति है। सांची, सारनाथ आदि जगहों पर मौर्यकालीन स्तूप मिले हैं। इस समय मूर्ति निर्माण में गंधार एवं मथुरा शैली का विकास हुआ। अशोक द्वारा चौरासी हजार बौद्ध स्तूपों तथा विहार का निर्माण कराया गया था। अशोक द्वारा जो है ना चौरासी हजार बौद्ध स्तूपों का विहार निर्माण कराया गया था। इस काल में पर्वतों को काटकर गुहा गृहों का भी निर्माण किया गया। इसी काल में जो है ना पर्वत को काट काट करके गुहा बनाया गया था। बराबर की पहाड़ियों एवं नागार्जुनी पहाड़ियों से ये आज भी है। कहते हैं कि ये पहाड़ी आज भी है, नागार्जुनी पहाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्तकालीन कला की मुख्य विशेषताओं का उल्लेख करें। गुप्त कला की मुख्य विशेषताओं का उल्लेख करना है तो इसका आंसर लिखेंगे कि गुप्तकालीन कलाओं में मूर्तिकला, चित्रकला का महत्वपूर्ण स्थान है। कहते हैं कि गुप्त कलाओं की विशेषताएं में जो है ना अभी मूर्ति कला और चित्रकला का महत्वपूर्ण स्थान है। तो फिर इसके मूर्ति कला के विषय में लिख देंगे। गुप्तकालीन मूर्तियां बौद्ध धर्म से संबंधित वस्तुओं और पुराणों में दी गई घटनाओं को दर्शाती है। मथुरा और सारनाथ में पत्थरों और कांसे की बुद्धि और बौद्ध स्तंभों की मूर्तियां बैठे बहुसंख्या में पाई गई है। इस कला की सबसे प्रसिद्ध मूर्ति वह है जिसमें मुद्रा बुद्धि प्रथम प्रवचन दे रहे हैं। फिर लिखेंगे इस मूर्ति को भारत में सबसे दुर्लभ मूर्ति माना जाता है। फिर इसके चित्रकला के विषय में लिख देंगे, चित्रकला देकर डैश देंगे और फिर लिखेंगे चित्रकला भी गुप्त काल में अपने प्रगति के शिखर पर थी। इस कला का व्यवहार राजमहलों और हिंदू तथा बौद्ध मंदिरों को सजाने के लिए किया गया था। इस कला के सबसे सुंदर उदाहरण अजंता की बुद्ध गुफाएं, श्रीलंका में सुग्रिया और मध्य प्रदेश में बाघ की गुफाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन्हीं दो गुप्तकालीन मंदिरों के नाम एवं स्थान को लिखिए। कहते हैं कि किन्हीं दो गुप्त कालीन मंदिरों के नाम एवं स्थान को लिखना है तो इसका आंसर लिखेंगे गुप्तकालीन दो मंदिरों के नाम एवं स्थान निम्न है। फिर प्रथम पॉइंट देंगे देवगढ़ के दशावतार मंदिर, इसके विषय में थोड़ा सा लिख देंगे कि यह वैष्णव धर्म से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण मंदिर है।
फिर दूसरा पॉइंट लिखेंगे, भूमरा का शिव मंदिर। भूमरा का शिव मंदिर यह शैव धर्म से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण मंदिर है। ये जो है ना शैव धर्म से संबंधित है और शैव धर्म वाले लोग जो है ना भगवान शिव को पूजते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त काल में सती प्रथा का संक्षिप्त लेख लिखिए। यानी कि गुप्त काल में सती प्रथा का क्या मतलब उस, उस समय उसका क्या दयनीय स्थिति था, सती प्रथा को लेकर के उसको लिखना है। फिर इसका आंसर लिखेंगे कि गुप्त काल में सती प्रथा के उल्लेख मिलता है। एरन शिलालेख में उल्लेख है कि गोपराज नामक सेनापति की पत्नी युद्ध में अपने पति की मृत्यु के बाद सती हो गई थी। हर्ष की माता यशोमती अपने पति की संभावित मृत्यु मात्र पर ही 604 ईस्वी में सती हो गई थी। गुप्त काल के पूर्व महाभारत में सती प्रथा का उल्लेख प्राप्त होता है। पांडु मृत्यु के बाद उसकी पत्नी माद्री उसके साथ सती हो गई थी। कृष्ण की मृत्यु के बाद उसकी पत्नियां भी उसके साथ सती हो गई थी। महाभारत के आदि पर्व में सती प्रथा का क्या है समर्थन किया गया है। फिर भी यह कहा जाएगा कि सती प्रथा आम नहीं था, अपवाद स्वरूप था थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बारे में आप क्या जानते हैं? तो इसका आंसर लिखेंगे, समुद्रगुप्त के बाद उसका पुत्र चंद्रगुप्त द्वितीय सिंहासन पर बैठा। उसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। वह एक बहुत बड़ा विजेता था। उसने गुप्त साम्राज्य को सुदृढ़ बनाया और उसमें मालवा, गुजरात और काठियावाड़ शामिल किए। अपने, उसने अपने बेटी प्रभावती का विवाह वाकाटक वंश के शासक रुद्रसेन द्वितीय के साथ किया। इस वैवाहिक संबंध से चंद्रगुप्त को अपने समस्त सेना को शकों के विरुद्ध इकट्ठी करने का अवसर मिल गया। प्रभावती वाकाटक राज्य की एक बहुत प्रभावशाली महारानी थी। चंद्रगुप्त द्वितीय कई नए प्रकार के सिक्के जारी किए। उसके सोने के सिक्के से उसकी शक्ति, व्यक्तित्व और स्थिति का पता चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेगास्थनीज के बारे में आप क्या जानते हैं? इसका आंसर लिखेंगे कि मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी राजदूत था। उसे सेल्यूकस ने अपना राजदूत बना करके चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। मेगास्थनीज ने भारत में जो कुछ देखा उसे इंडिका नामक पुस्तक में लेखबद्ध किया। मेगास्थनीज ने जो कुछ भी देखा था वो अपने एक पुस्तक लिखा इंडिका, और उसमें सारा कुछ लिख दिया है। उसने भारत का जो विवरण प्रस्तुत किया है उनमें उसने भौगोलिक पर्यावरण, भारतीयों के सामाजिक जीवन, उनकी धार्मिक अवस्थाओं, राजनीतिक तथा प्रशासन के बारे में लिखा है। उन्होंने उस बुक में भारतीयों के सामाजिक जीवन के विषय में लिखा है, उनकी धार्मिक अवस्थाओं के विषय में लिखा और राजनीतिक तथा प्रशासन के बारे में भी लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त के विजयों के विषय में लिखे, यानी कि सम-, समुद्रगुप्त जो विजय जीते थे, यानी कि युद्धों को जीते थे, विजय पाते थे, उसके विषय में लिखना है। तो इसका आंसर लिखेंगे, समुद्रगुप्त प्राचीन भारत के महानतम शासकों में एक था। उसने अपने पिता की नीति का अनुसरण करते दिग्विजय की नीति अपनाया। उसने सबसे पहले उत्तर भारत को जीता और इस क्षेत्र के सभी नौ राज्यों को अपने साम्राज्य में शामिल कर लिया। इसके पश्चात आटविक राज्य को जीतकर वहां अपना राज क्या अपना सेवक बनाया। तत्पश्चात दक्षिण भारत के राजाओं को पराजित किया और अपनी अधीनता स्वीकार करने के एवज में उनकी राज्य वापस लौटा दिया। वह बड़ा ही दूरदर्शी था और इस बात को अच्छी प्रकार समझता था कि उन दिनों आवागमन के साधनों के अभाव में राजतंत्रीय व्यवस्था इतने बड़े क्षेत्र पर नियंत्रित बनाए रखना संभव नहीं था, इसलिए उन राज्यों के साथ मित्रतापूर्ण संबंध बनाए रखना उचित समझा, इसलिए उसे महान शासक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त की नेपोलियन से तुलना क्यों की जाती है, दो कारण बताएं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट करेंगे और याद करेंगे। इसका आंसर लिखेंगे, समुद्रगुप्त की नेपोलियन से तुलना की जाती है, इनके दो कारण निम्न है। डैश दे करके फिर इसके नीचे में लिखेंगे। प्रथम पॉइंट कि विजयी अभियानों के कारण, विजयी अभियानों के कारण समुद्रगुप्त को नेपोलियन से तुलना किया गया है। तो समुद्रगुप्त नेपोलियन के समान कई विजयी अभियान किए, आर्यावर्त, दक्षिणापथ आदि क्षेत्रों पर विजय पाई थी। दूसरा पॉइंट लिखेंगे कि साम्राज्य की सुदृढ़ता के कारण, साम्राज्य की सुदृढ़ता के कारण उन्हें नेपोलियन से तुलना किया गया है। इसका विषय में लिख देंगे थोड़ा सा कि जिस प्रकार नेपोलियन के समय फ्रांस यूरोप का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था, उसी प्रकार समुद्रगुप्त के समय गुप्त वंश को चुनौती देने वाला कोई नहीं था। तो my dear students, हमने 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। समुद्रगुप्त पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, तो इसका आंसर लिखेंगे गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी उसका पुत्र समुद्रगुप्त था। भारतीय इतिहास में समुद्रगुप्त का स्थान एक महान विजेता तथा प्रभावशाली सम्राट के रूप में स्वीकार किया गया है। उसने अपनी विजयों के द्वारा भारत को राजनीतिक एकता के सूत्र में बांधा। समुद्रगुप्त एक महान विजेता ही नहीं बल्कि कुशल संगठनकर्ता तथा कला और संस्कृति का प्रेरक भी था। प्रयाग प्रशस्ति में उसे सर्व राजोक्ता अर्थात समस्त राजाओं का उन्मूलन करने वाला के साथ साथ उसे ज्ञान मर्मज्ञ भी कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कलिंग युद्ध का अशोक पर क्या प्रभाव पड़ा। इसका आंसर लिखेंगे कि कलिंग युद्ध का अशोक पर निम्न प्रभाव पड़ा। प्रथम पॉइंट लिखेंगे, अशोक ने साम्राज्य विस्तार की नीति का परित्याग कर दिया। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, इसने अहिंसा, सत्य, प्रेम, दान, परोपकार आदि का रास्ता अपनाया। तीसरा पॉइंट लिखेंगे, अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी बन गया। चौथा पॉइंट लिखेंगे, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार पूरे देश के साथ साथ विदेशों में भी किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन नगर प्रशासन का पर प्रकाश डाले। इसका आंसर लिखेंगे, मेगस्थनीज ने मौर्यकालीन नगर प्रशासन का सबसे विस्तृत एवं विशद वर्णन किया है। उनके अनुसार नगर का प्रशा, उस, उसके अनुसार नगर का शासन प्रबंध तीस सदस्यों की एक समिति के हाथ में था। यह समिति छह समितियों में विभक्त थी। प्रत्येक समिति में पांच सदस्य होते थे। ये समितियां इस प्रकार थी। प्रथम था शिल्प कला समिति। इसके विषय में थोड़ा लिख देंगे। इस समिति के लोग उद्योग धंधों का निरीक्षण एवं प्रबंध करते थे। दूसरा पॉइंट लिखेंगे जनगणना समिति। यह समिति जन्म मरण का लेखा रखती थी। तीसरा पॉइंट लिखेंगे वाणिज्य समिति। यह समिति नाप तोल का निरीक्षण, क्रय विक्रय का निरीक्षण तथा प्रबंध करते थे। चौथा पॉइंट लिखेंगे उद्योग समिति। यह समिति उत्पादित वस्तुओं की देखभाल करती थी। और पांचवा पॉइंट लिखेंगे कर समिति। इस समिति का प्रमुख कार्य कर वसूल करना था। और छठा पॉइंट लिखेंगे विदेश यात्री समिति। यह समिति विदेशियों के रहने तथा भोजन आदि की व्यवस्था करती थी। तो इसमें जो है ना, अगर आपको शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा तो तीन से चार पॉइंट आपको नोट करके उसके विषय में थोड़ा लिखना है। अगर आपसे लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाएगा तो कम से कम आपको पाँच से छः पॉइंट उसमें देना बहुत ज़रूरी है और आपको मेन मेन पॉइंट याद करना है। अगर आप मेन मेन पॉइंट इसका याद कर लेते हैं तो फिर आप इसका शॉर्ट में आप बना करके लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। कहते हैं कौटिल्य यानी कि चाणक्य के अर्थशास्त्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। इसका आंसर होगा कि अर्थशास्त्र नामक सुप्रसिद्ध ग्रंथ की रचना चाणक्य यानी कि कौटिल्य ने की थी, जिन्हें कि कौटिल्य अथवा विगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रसिद्ध ग्रंथ में पंद्रह खंड, 150 अध्याय और 180 उपविभाग तथा 6000 श्लोक है। इस सुप्रसिद्ध ग्रंथ की रचना ने यह सिद्ध कर दिया है कि भारतीय विद्वान प्रारंभ से ही न केवल आध्यात्मिक प्रश्नों पर विचार करते आए हैं, बल्कि उन्होंने भौतिक विषयों पर भी विचार किया है। इस ग्रंथ का महत्व प्लेटो और अरस्तु के की महान कृतियों से कम नहीं है। विद्वानों ने इस ग्रंथ की तुलना मैकियावेली के ग्रंथ दी प्रिंस से की है। कौटिल्य को भारत का मैकियावेली भी कहा जाता है। आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है, मैकियावेली किसे कहा जाता है, तो याद रखेंगे कौटिल्य यानी कि चाणक्य को भारत का मैकियावेली भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाजन पद से आप क्या समझते हैं? महाजन पद से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर लेंगे, लिखेंगे कि, कि उत्तर वैदिक काल में जिन क्षेत्रीय राज्यों के उदय की प्रक्रिया आरंभ हुई थी वह छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व तक आते आते बड़े राज्यों में बदल गए। इन्हीं प्रभुता संपन्न राज्य को महाजन पद कहा गया है। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय के अनुसार सोलह महाजनपद थे जो निम्नलिखित है। प्रथम था काशी, दूसरा कोसल, तीसरा अंग, चौथा मगध, पांचवा वज्जी, छठा मल्ल, सातवां चेदी, आठवां वत्स, नौवां कुरु, दसवां पंचाल, ग्यारहवां मत्स्य, बारहवां सुरसेन, तेरहवां अस्मक, चौदहवां अवंती, पंद्रहवां गंधार और सोलहवां क्या है कंबोज। ये सारे जो है ना सोलह महाजन पद थे। इन महाजन पदों में वज्जी और मल्ल गणराज्य थे और शेष में राजतंत्रात्मक प्रणाली प्रचलित थी। इन महाजन पदों में सबसे शक्तिशाली मगध था। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सोलह महाजन पदों में सबसे शक्तिशाली महाजन पद कौन था, तो इसका आंसर होगा मगध जो था ना ये सबसे ज़्यादा शक्तिशाली था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मगध साम्राज्य पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे या टिप्पणी लिखे, तो इसका आंसर लिखेंगे महाजन सॉरी थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है, इससे आगे फिर लिख देंगे। इसमें महाजनपद यानी कि दक्षिण बिहार के वर्तमान पटना तथा गया जिले सम्मिलित थे, यानी कि मगध साम्राज्य में दक्षिण बिहार के वर्तमान पटना तथा गया जिले सम्मिलित थे। छठी तथा चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व के बीच के काल में यह महाजनपद बहुत शक्तिशाली बन गया। इस राज्य की स्थिति अधिक दृढ़ होने के विशेष कारण थे। इसकी प्राचीन राजधानी राजगीर थी। राजगीर के इर्द गिर्द पहाड़ियाँ थी जो इनकी प्राकृतिक रूप से रक्षा करती थी। यहाँ की भूमि बहुत उपजाऊ थी। गंगा और सोन नदियों में नौकाओं द्वारा यातायात की सुविधा भी मगध की समृद्धि का कारण थी, जिसके कारण व्यापार में वृद्धि हुई। इसके अतिरिक्त यहाँ लोहे की खानें भी स्थित थी, जहाँ से कृषि यंत्र तथा हथियार बनाने के लिए लोहा आसानी से उपलब्ध था। परंतु प्राचीन बौद्ध तथा जैन विद्वानों ने इस महाजनपद की शक्ति का कारण कुछ लोगों के व्यक्तिगत गुण बताए थे। बिंबिसार, अजातशत्रु, महापद्मनंद कुछ ऐसे ही व्यक्तियों के नाम है जिन्होंने अपने मंत्रियों के सहयोग से साम्राज्यवादी नीति को लागू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए क्या कार्य किए? इसका आंसर लिखेंगे, कलिंग युद्ध के उपरांत अशोक ने बुद्ध धर्म के अशोक कहते हैं कि अशोक ने महात्मा बुद्ध से संबंधित तीर्थ स्थानों लुम्बिनी, कपिलवस्तु, गया, कुशीनगर तथा श्रावस्ती की यात्रा की और जिन सिद्धांतों का प्रचार किया उनका पालन स्वयं भी किया। अशोक ने बौद्ध धर्म के नियमों को शिलाओं, स्तंभों, गुफाओं पर खुदवाया। उसने अनेक स्तूप बनवाए। उसने बौद्ध भिक्षुओं को आर्थिक सहायता दी। बौद्ध धर्म की आंतरिक फूट को दूर करने के लिए पाटलिपुत्र में बौद्धों की तीसरी संगति का आयोजन भी किया। बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु प्रचारकों को भारत के विभिन्न भागों के साथ साथ विदेशों में भी भेजा। लंका में अशोक अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को भेजा। इस प्रकार अशोक बौद्ध धर्म को विश्व धर्म बना दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनिष्क के उपलब्धियों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। कनिष्क के उपलब्धियों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। इसका आंसर लिखेंगे, कनिष्क कुषाण वंश का सबसे महानतम शासक था जो 78 ईस्वी पूर्व में सम्राट बना एवं उन्होंने शासन किया। कनिष्क के सम्राट बनने की तिथि से ही उपलब्धियों का दौर शुरू एक सौ एक हो जाता है। शक संवत की शुरुआत उसके गद्दी पर बैठने की तिथि अठहत्तर से ही मानी जाती है। कनिष्क भारत का पहला शासक था जिसने चीन पर आक्रमण करके उसके आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्र सिल्क रूट पर कब्जा किया था। कनिष्क बौद्ध धर्म का अनुयायी था। उसने अशोक की तरह ही एशिया एवं चीन में बौद्ध धर्म का प्रसार करवाया। कनिष्क के संरक्षण में ही कश्मीर के कुंडलवन विहार में चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सातवाहन राज के बारे में टिप्पणी लिखिए। कहते हैं कि सातवाहन राज के बारे में टिप्पणी लिखिए। इसका आंसर लिखेंगे कि लगभग साठ ईस्वी पूर्व में सातवाहन राज की नींव सिमुक ने रखी थी। यह गोदावरी तथा कृष्णा नदी के बीच का क्षेत्र था, जिसको अब आंध्र कहा जाता है। सातकर्णी प्रथम सातवाहन वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। उसने अश्वमेध यज्ञ किया और पूरे दक्कन पर अपनी प्रभुता की घोषणा की। इस वंश का एक और प्रसिद्ध राजा गोमतीपुत्र सातकर्णी था, जिसने दूसरी शताब्दी ईस्वी के प्रारंभिक आरंभिक काल में शासन किया। सातवाहन शासक अपने आप को ब्राह्मण कहते थे और विष्णु मत के अनुयायी थे। वे ब्राह्मणों को खुले दिल से दान देते थे। उन्होंने बौद्ध मत को भी संरक्षण दिया। अमरावती के स्तूप तथा काले के चैत्य इसी काल में बनवाए गए। साहित्य दृष्टि से इस काल में प्राकृतिक भाषाओं का उदय हुआ। इस काल के सभी अभिलेख प्राकृतिक भाषा में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेहरौली अभिलेख पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। कहते हैं कि मेहर क्या है, मेहरौली अभिलेख पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। तो इसका आंसर लिखेंगे कि मेहरौली अभिलेख में चंद्रगुप्त के विजयों का उल्लेख किया गया है। यह लौह स्तंभ दिल्ली के मेहरौली नामक स्थान में कुतुब मीनार के समीप स्थित है। इस स्तंभ पर एक लेख उत्कीर्ण है जिसमें छह पंक्तियां हैं। इसमें चंद्र नामक राजा की विजयों का उल्लेख है। इस लेख लेख में कहा गया है कि उसने अपनी भुजाओं के बल पर अधिराज्य की स्थापना की थी। उसका शासन दीर्घकालीन था। वंश युद्ध में उसने सम्मिलित रूप से आए शत्रुओं को भागा भगा दिया था। युद्ध में सिंधु नदी के साथ मुखों को पार कर उसने वाहिलिकों को पराजित किया। उसके शौर्य से आज भी दक्षिणी समुद्र गंधायमान जिस है। जिस समय अभिलेख उत्कीर्ण कराया गया उस समय उस राजा की मृत्यु हो चुका था। वह राजा वैष्णव धर्म का अनुयायी था। उसने विष्णुपद पर्वत पर विष्णु भग, भगवान का ध्वज स्थापित कराया। मेहरौली स्तंभ अभिलेख में जिस चंद्र नामक राजा का उल्लेख किया गया वह गुप्तकालीन महान सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुदर्शन झील पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। सुदर्शन झील क्या है उस पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। इसका आंसर लिखेंगे, सुदर्शन झील प्राचीन भारतीय इतिहास की इंजीनियरिंग की महान उपलब्धि है। इस झील में सिंचाई के लिए पानी इकट्ठा किया जाता था। यह झील गुजरात में गिरनार के स्थान पर बनाई गई। इस झील को चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में बनाया गया। इस झील में पहाड़ी नदी का पानी इकट्ठा किया जाता था। जूनागढ़ शिलालेख में लिखा है कि सम्राट स्कंदगुप्त के शासनकाल में अधिक वर्षा होने के कारण इस झील का बांध टूट गया तो गिरनार के राज्यपाल ने इस बांध की मरम्मत करवाई। उसके कार्य को बहुत से कवियों ने गुणगान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की उपलब्धियों का वर्णन करें। तो इसका आंसर लिखेंगे कि चंद्रगुप्त के बाद उसका पुत्र चंद्रगुप्त द्वितीय सिंहासन पर बैठा। उसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया। वह एक बहुत बड़ा विजेता था। उसने गुप्त साम्राज्य को सुदृढ़ बनाया और उसमें मालवा, गुजरात और काठियावाड़ शामिल किए। उसने अपनी बेटी प्रभावती गुप्त विवाह मध्य दक्कन के वाकाटक वंश के शासक रुद्रसेन द्वितीय के साथ किया। इस वैवाहिक संबंध से चंद्रगुप्त को अपनी समस्त सेना को शकों के विरुद्ध इकट्ठी करने का अवसर मिल गया। प्रभावती वाकाटक राज की प्रभावशाली महारानी थी। चंद्रगुप्त कई प्रकार के नए सिक्के जारी किए। उसके शासनकाल में कला, साहित्य और विज्ञान का अभूतपूर्व विकास हुआ। कला साहित्य की प्रगति को देखते हुए इतिहासकारों ने उसके काल को स्वर्ण काल कहा। तो माय डियर स्टूडेंट्स, हमने बाईस most important subjective question answer करवाए हैं। देखिए, ये आपके बिहार बोर्ड एग्जाम की दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से जितना भी आप अभी कोशिश कर सके कि कम से कम वीडियो को एक बार दो बार करके देखें और खुद से क्वेश्चन को लिखने का प्रयास करें। आप जितना लिखेंगे उतना आप बेहतर अपने रिजल्ट को बना पाएंगे। बाकी आप जो है ना लगातार मेहनत करते रहें, फल का टेंशन बिल्कुल ना लें और ध्यान से मेहनत से तैयारी करें। बाकी ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी so thanks very much, all the best. फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।